दोस्तों, Stree2 जो है Khel Khel Mein और कहीं कहीं Vedaa फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी अच्छे से धूल चटाती हुई नजर आ रही है। जी हाँ, कुछ ऐसे तथ्य सामने आए हैं जिसे देखकर आप लोग कहोगे कि भाई इस बार तो Stree2 ही बॉक्स ऑफिस पर झंडे गाड़ेगी। आखिरकार मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, जानते हैं विस्तार से इस वीडियो में। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। पहली बात तो आपको बता दें कि Stree2 एक मोस्ट एंटिसिपेटेड फिल्म की लिस्ट में सबसे पहले पायदान पे है और ये रिपोर्ट जो है मैं नहीं बल्कि आईएमडीबी दे रहा है। जी आप मेरे स्क्रीन पर देख ही सकते हो, आईएमडीबी की रिपोर्ट है, उसके मुताबिक Stree2 का जो फिलहाल जो रिजम्पशन देखने को मिला है, एटलीस्ट बताया जा रहा है कि 22% से ज़्यादा लोग जो हैं इस फिल्म को रेट कर चुके हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा मोस्ट एंटिसिपेटेड फिल्म की लिस्ट में पहले पायदान पे है। वहीं पर Khel Khel Mein दूसरे पायदान पे, एटलीस्ट इस फिल्म को भी 14% से ज़्यादा, I M D D, I M D B ने रेट किया है। वजह आप लोग जानते होंगे कि अक्षय कुमार साहब फिर से वही पुराने कमबैक रूप में आ रहे हैं, यानी कि देखा जाए तो वो हमेशा कॉमेडी के लिए सबसे बेस्ट एक्टर माने जाते हैं जी हाँ बॉलीवुड इंडस्ट्री के, और कहीं कहीं देखा जाए तो उसी की वजह से जो है फिर उसी अवतार में वो वापस आने जा रहे हैं, इसीलिए लोग जो है ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहे हैं फिर से Khel Khel Mein की तरफ। जी हाँ, कहीं कहीं देखा जाए तो अक्षय कुमार की बाकी फिल्मों की अपेक्षा अगर पिछले रिकॉर्ड्स देखे जाएँ तो, और इसके बाद डबल स्मार्ट जैसी फिल्में भी हैं, साउथ की फिल्में भी अपना डोमिनेशन दिखा रही है हिंदी बेल्ट में गाइज। तो कहीं कहीं देखा जाए तो ये काफ़ी बड़ा, कंपटीशन होने वाला है इस 15 अगस्त के मौके पर। वहीं आपको बता दें कि इसके अलावा भी कई और भी रूप देखा जा सकता है, जैसे कि आप बुक माई शो पे देख सकते हो कि 2,07,000 से ज़्यादा लोगों ने यहाँ पर वोट कर दिया है इस फिल्म को। जी हाँ, देखा जाए तो 2,07,000 लोगों ने वोट किया है और एटलीस्ट पिछले 24 घंटों की रिकॉर्ड रही है, 50,000 के अप्रॉक्सीमेट टिकट भी सोल्ड आउट हुए हैं बुक माई शो पर। वहीं अगर हम आंकड़े देखें, जी हाँ, वहीं पर Khel Khel Mein, तो Khel Khel Mein का एटलीस्ट 32,000 के आसपास ही बुकिंग हुई है, मतलब इंटरेस्ट रेट मिली है। बुकिंग की मैं बात नहीं कर रहा, बुकिंग तो शायद आज स्टार्ट हो जाएगी शायद, हाँ पूरी तरह से आज खुलेगी। तो 32,000 जो Khel Khel Mein मूवी को भी इंटरेस्ट, आ, मिला है इंटरेस्ट रेट। वहीं पर अगर हम Vedaa की बात करें तो Vedaa की भी एटलीस्ट 13,400 से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट देखने को मिला है। तो ये जो आंकड़े हैं इसी तरह से साफ पता चलता है कि भाई ये आंकड़े जो कहीं ना कहीं ये साफ जवाब दे रहा है कि हर मामले में फ़िलहाल जो है, आ, Stree2 सबको बीट कर रही है। आपको बता दें कि अभी तक एटलीस्ट 24 घंटों में ही इस फिल्म की जो कलेक्शंस हो चुकी हैं, जी हाँ, 2 करोड़ 30 या 32 लाख से ज़्यादा की एडवांस बुकिंग हो चुकी है, जी हाँ, इंक्लूडिंग ब्लॉक सेट रिपोर्ट कहा जा रहा है, और 50,000 से ज़्यादा टिकट सोल्ड आउट हो चुकी है। तो आप सोच सकते हो किस लेवल का फेनोमेनल रिस्पॉन्स है, जिस रूप में ये फिल्म आगे बढ़ रही है। उम्मीद है कि बॉक्स ऑफिस पर आराम से कम से कम भी कलेक्शन करेगी तो 18 करोड़ या 20 करोड़, अब हो सकता है कि ये 22 करोड़ का भी आंकड़ा पार कर जाए ओवरसीज मार्केट, इंक्लूडिंग ओवरसीज मार्केट। तो कहीं कहीं देखा जाए तो काफ़ी अच्छा, अ, जेन्युइन कलेक्शन कह सकते हैं, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स कह सकते हैं इतना बड़ा क्लैश होने के बावजूद, क्योंकि ये ही एक फिल्म है जो बॉक्स ऑफिस पर एक अपना अलग ही इतिहास रचती हुई नजर आ रही है। वैसे दोस्तों आपका इस बारे में क्या ओपिनियन है नीचे कमेंट्स में जरूर कहिए। मिलते हैं रिपोर्ट में जो कि होगा आपके लिए काफ़ी।